हेलो दोस्तों, welcome back to my channel super tips by Yami. और आज के वीडियो में मैं करने वाली हूँ रिव्यू H&M jeans का, जो मैं आठ महीने बाद कर रही हूँ। आठ महीने मैंने इस जीन्स को अच्छे से रगड़ रगड़ के मैंने अच्छे से यूज़ किया है, तो मैंने सोचा अब इसका राइट टाइम है इसका रिव्यू करने का, क्योंकि आठ महीने पहले भी मैंने इसका रिव्यू किया था जब मैंने ये नई ली थी, ठीक है। और इन आठ महीनों में मैंने इसे अच्छा खासा मैंने इसको यूज़ किया है, तो मैंने सोचा अब इसके बारे में आपको बताना सही रहेगा। दोस्तों ये है वो H&M की Mom jeans, ठीक है। बहुत सारे लोगों को H&M के जीन्स के साइज़ के बारे में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहता है। तो साइज़ की बात करूं तो मेरा जो नॉर्मल साइज़ है, मेरा जो इंचीज़ में साइज़ है वो है मेरा 32 इंच का मैं जीन्स पहनती हूँ हमेशा से। अगर मैं हाई वेस्ट जीन्स पहन रही हूँ तो मैं 32 वेस्ट साइज़ ही पहनती हूँ। अगर मैं लो वेस्ट पहनती हूँ, वैसे तो मैं लो वेस्ट पहनती ही नहीं हूँ, लेकिन अगर मुझे लो वेस्ट पहनना पड़े तो मैं 34 मुझे लेना पड़ता है, तो मुझे लो वेस्ट आएगा, ठीक है। मैं लो वेस्ट नहीं पहनती, लेकिन हाई वेस्ट में या मिड वेस्ट में मुझे 32 इंचेस ही पहनना पड़ता है, ठीक है। और अगर H&M की बात करूँ तो H&M का साइज़ जो होता है वो नॉर्मल इंचीज साइज़ से वो डिफरेंट होता है, तो आपको उसमें लेना होगा। अगर जैसे मेरा 32 इंच है, नॉर्मल साइज़ है, तो मैं H&M में जो लेती हूँ वो लेती हूँ 42 साइज़। तो 42 साइज़ अगर 32 वालों को आता है 42 साइज़, और अगर आपकी वेस्ट साइज़ 34 इंचेस है, 34 वालों को आएगा 44 साइज़। मैंने 44 भी ट्राई किया हुआ है, क्योंकि पहले जो मैंने फर्स्ट टाइम H&M का जीन्स ऑर्डर किया था ना, तो मैंने 44 साइज़ में किया था। 44 साइज़ अगर आप मेरे से थोड़े से हेल्दी हो, थोड़े चबी हो, तो आपको 44 साइज़ आ जाएगा। तो इसलिए जिनका वेस्ट साइज़ जो है वो 34 है उनको आएगा 44। अगर आपका वेस्ट साइज़ 36 है तो आपको आएगा 46, ठीक है। तो ये मेजरमेंट का आइडिया मैंने आपको कुछ इस तरीके से दिया है। अगर आपका वेस्ट साइज 30 है तो आपको आएगा 40 साइज। दोस्तों I hope कि आपको आइडिया लग गया होगा कि H&M में जीन्स का साइज आपको कौन सा लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरा जो साइज़ है वो है 42 साइज, ठीक है। 32 इंची वाल 32 इंचेस वेस्ट वालों को आएगा 42 साइज। इन आठ महीनों में ना जाने ये कितनी बार वॉश हुई है, कोई गिनती नहीं है, बहुत बार वॉश हुई है, क्योंकि मैं एक ट्रैवल ब्लॉगर भी हूँ और ट्रैवलिंग करने में मैं बहुत बहुत ही ज़्यादा कहते हैं ना रफ़ एंड टफ़ यूज़ करना, तो मैं इसको रफ़ एंड टफ़ यूज़ करती हूँ। एज अ लोअर भी मैं इसको पहनती हूँ, जीन्स की तरह तो मैं पहनती ही हूँ। और मुझे इसको मतलब जैसे लोअर में लोग कंफर्टेबल फील करते हैं ना, ये ऐसी ही है, ये बिल्कुल आपको इतना कंफर्टेबल फील होएगा इसमें। एक तो ये लूज़ है, अब आप बोलोगे कि Mom jeans है, Mom jeans तो लूज़ होती है तो कंफर्ट तो वैसे ही होएगा, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है। अगर फैब्रिक अगर आपका कंफर्टेबल है ना तो ही आपको कंफर्टेबल फील होएगा। आपके आपके स्किन पे इचिंग नहीं होनी चाहिए, अनकंफर्ट फील नहीं होना चाहिए। मैंने इसको रात को पहन के भी मैं सो जाती हूँ, कई बार मैं बस में ट्रैवल करती हूँ या ट्रेन में ट्रैवल करती हूँ तो मैं इसको रात को पहन के भी सो जाती हूँ, मुझे लगता ही नहीं है कि मैंने जीन्स पहना हुआ है।
ऐसा ही लगता है कि बस मैंने कोई लोअर पहना हुआ है, इतना ज़्यादा कंफर्टेबल है, ठीक है। और Mom jeans तो आपको पता ही है कि अगर आप थोड़े चबी हो ना, जैसे मेरे जैसे हो, चबी टाइप के हो, तो आपके ऊपर Mom jeans बहुत बढ़िया लगने वाली हैं। लेकिन अगर आप स्लिम हो ना, तो स्लिम लोगों के ऊपर अच्छी तो लगती हैं, लेकिन हाँ चबी लोगों के ऊपर ज़्यादा अच्छी लगती हैं Mom jeans, क्योंकि इनका फिट बड़ा पसंद, क्योंकि इनका फिट बड़ा पसंद है मुझे। तो मुझे ना बिल्कुल स्किन टाइट जीन्स उनके ऊपर अच्छी लगती है जिनकी बॉडी एकदम बढ़िया सी होती है ना, उनके ऊपर स्किन टाइट जीन्स या बहुत अच्छी लगती हैं। लेकिन यार हम जैसे लोगों पे तो Mom jeans अच्छी लगती हैं मुझे Mom jeans, ठीक है। और क्योंकि Mom jeans का जो लुक होता है ना, वो ऊपर से लूज़ होता है और नीचे जाके वो टेपर्ड हो जाता है, फिर नीचे जाते जाते वो ऐसे टेपर्ड होता जाता है, मतलब नीचे जाते जाते वो नैरो होता जाता है, ठीक है। तो ये लुक होती है Mom jeans की। देखिए नीचे से कितना नैरो हो गया और ऊपर से ये थोड़ा सा ब्रॉड रहता है, है ना। और कपड़े का कलर भी नहीं फेड हुआ। H&M ब्रांड के बहुत सारे ब्रांड्स ऐसे भी होते हैं कि कलर फेड भी हो जाता है ना, वह कलर थोड़ा सा डाउन हो जाता है, लेकिन इसका कलर एज it is है। जैसे मैंने ली थी, आप मेरा आठ महीने पहले का वीडियो देख लो, तब भी आपको इसका कलर ऐसे ही दिखेगा। और आज ना जाने कितनी बार वॉश हुई है और उसके बाद भी आज भी इसका कलर वैसा ही है। और यार धूप में सुखाते हैं कपड़े, तो देखो धूप में सुखाने के बाद भी फिर भी इसका कलर एज it is है, कहीं से भी टस से मस नहीं हुआ है। तो जैसे कि अगर फैब्रिक की बात करूं तो इसका जो फैब्रिक है ना वो हंड्रेड परसेंट कॉटन है। तो कॉटन फैब्रिक क्या होता है, कॉटन वाली जीन्स जो होती है ना वो क्या होती है कि ना जैसे वॉश होकर आती है तो वो हो जाती हैं, सलवटें पड़ जाती हैं, तो आप इसको डायरेक्टली नहीं पहन सकते हो, आपको इसको आयन करना पड़ेगा। आयन करने के बाद ही आप इसको पहन सकते हो, क्योंकि क्या है कि वॉश होने के बाद जब इसमें सलवटें पड़ी होती हैं ना, बहुत सारे रिंकल्स पड़े होते हैं, तो ऐसे ही पहन लोगे ना तो बहुत अच्छा नहीं लगता, बिल्कुल अच्छी लुक नहीं आती। तो इसलिए अगर आप इसको आयन करके पहनोगे ना तो बिल्कुल आपको ऐसा फील होगा कि आपने न्यू जीन्स पहना है। तो ये डिफरेंस मैंने देखा है इन आठ महीनों में कि अगर मैं इसको ऐसे पहनूँ बहुत गंदा लगता है, फिर इसको आयन करना ही पड़ता है आपको, तो आप पहनोगे तो बिल्कुल ऐसा लगेगा कि न्यू पहनी है। और फैब्रिक इसका बहुत बहुत ही अच्छा है, प्रॉपर डेनिम जो होता है ना, प्रॉपर डेनिम है, क्योंकि बहुत सारे डेनिम जीन्स ऐसे होते हैं कि जो लुक डेनिम जैसी देते हैं लेकिन वो डेनिम फैब्रिक नहीं होता। लेकिन H&M का ये जो जीन्स है ये प्रॉपर डेनिम फैब्रिक है और बहुत ही कंफर्टेबल है, हंड्रेड परसेंट कॉटन है। आप थिक तो होता है ये, लेकिन इतना ज़्यादा कंफर्टेबल होता है कि आपको पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि एक तो ये Mom jeans है, थोड़ा सा लूज फिट होता है और फैब्रिक भी कंफर्टेबल है, तो इसलिए आप रात को पहन के सोओगे भी ना तब भी आपको लगेगा ही नहीं कि आपने जीन्स पहना है। मैं तो इसे बहुत ज़्यादा रफ एंड टफ यूज़ करती हूँ। और आपको पता है ट्रैवलर्स तो ऐसे ही होते हैं, हर जगह हर जगह मतलब हर जगह कैसे भी सिचुएशन हो मैं ये वाली जीन्स पहनना ही पसंद करती हूँ, चाहे मैं कैसे भी सिचुएशन में ट्रैवल कर रही हूँ। तो अगर लोअर नहीं है तो ये वाली जीन्स ही निकालती हूँ मैं, मेरे पास और कोई ऑप्शन ही नहीं बचता है फिर मैं, क्योंकि मुझे यही पसंद आती है। इसका जो सबसे अच्छा जो लुक है ना, ये बैक साइड में ये जो देख रहे हो, ये वी जो बना हुआ है, ये बहुत अच्छा लगता है, ये बहुत अच्छा लुक है इसका।
और इसके पॉकेट्स भी ना अच्छे खासे डीप पॉकेट्स हैं, मतलब ये फ्रंट पॉकेट तो इतना डीप नहीं है, इसमें मेरा फ़ोन नहीं आता, लेकिन बैक साइड का जो पॉकेट है ना ये काफ़ी अच्छे डीप है। लेकिन मैं कभी भी बैक पॉकेट में कभी फ़ोन नहीं रखती, कभी वॉलेट नहीं रखती, कोई भी ज़रूरी चीज़ें मैं कभी भी बैक पॉकेट में नहीं रखती। यहाँ से चोरी होने का बहुत ज़्यादा डर रहता है, जो कि बहुत ज़्यादा डीप है वो। लेकिन आप फ्रंट में डीप देना चाहिए था तो फ्रंट में तो डीप दिया नहीं, क्योंकि फ्रंट में थोड़ा डीप होता था, फ़ोन वगैरह रखने में आसानी होती है। बस एक यही मुझे इसका कौन लगता है कि यार इसमें ना फ़ोन नहीं रख पाती मैं, फ़ोन के लिए ये बहुत ये डीप नहीं है, बिल्कुल आधा फ़ोन बाहर निकला रहता है, तो चोरी होने का डर है। और ऊपर से ये लूज़ भी है, तो बिल्कुल भी फ़ोन तो इसमें नहीं रखने का होता है मेरा। बाकी सब कुछ बहुत अच्छा है, अभी तक जैसा नया लिया था वैसा कि वैसा ही है। एक चीज़ का ध्यान रखना, जब आप खाओगे पियोगे ना तो यार इस चीज़ का ध्यान रखना कि कुछ चीज़ इस पे ना लग जाए। अगर आपका कोई हल्दी का निशान लग गया या कोई ऐसी पेन के इंक का निशान लग गया तो वो नहीं जाने वाला, क्योंकि ये प्योर कॉटन है, हंड्रेड परसेंट कॉटन है, तो कॉटन पे से वो नहीं जाता है दाग, फिर नहीं जाने वाला। तो इसलिए तेल, हल्दी वगैरह कुछ ऐसी चीज़ों का निशान से बचाना, बाकी कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, बाकी सब कुछ बहुत अच्छा है। प्राइस की बात करूँ तो इसका प्राइस है टू थाउजेंड रुपीज़। अगर ये आपको सेल वगैरह में मिल जाए H&M में तो डेफिनेटली इसको लेना ज़रूर। बाकी तो मुझे सेल में नहीं मिला, मुझे दो हज़ार रुपये की ही मिली थी, तो मुझे दो हज़ार रुपये की ही लेनी पड़ी। लेकिन ठीक है यार, वर्थ इट है, ये ना जाने कितने साल चलेगी मुझे खुद नहीं पता। डेनिम्स को तो वैसे भी कुछ नहीं बिगड़ता और बहुत साल चलती हैं, और ऐसे अच्छे फैब्रिक तो काफ़ी सालों साल चलते हैं। तो गाइज़ आई होप कि आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा, तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना अपने फ्रेंड्स के साथ। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.